अफवाह ना आपकी सेहत के लिए सही है, ना आपके चैनल की विश्वसनीयता के लिए। मेरे आदरणीय मित्र, मैं फिर आपसे अनुरोध करूंगा, जब आप कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में नहीं थे तो सुनी सुनाई बात पर विश्वास मैं मैंने इसीलिए सर, मैं अगर आप मेरी बात, आप नौजवान हैं, थोड़े उत्तेजित भी हैं, आपने ये माना कि आप बैठक में नहीं थे। श्री के सी वेणुगोपाल जी और मैं दोनों कांग्रेस कार्य समिति के सदस्य हैं और हम दोनों वहाँ थे, और एक जिम्मेवारी के पद पर रहते हुए हम आपको भी इस बात का आग्रह करते हैं कि अफवाहों पर ध्यान देना बंद कीजिए। अफवाह ना आपकी सेहत के लिए सही है, ना आपके चैनल की विश्वसनीयता के लिए सही। इसलिए कांग्रेस पार्टी के संगठन महासचिव जो इंचार्ज हैं, उन्होंने स्पष्ट तौर से कहा, ना तो ये व्यक्ति जिनका आपने नाम लिया, मेरे एक और आदरणीय साथी ने, मैं बहुत सम्मान करता हूं, नाम लिया, ये डाइसेंटर नहीं है, ये हमारे सम्मानित नेता हैं। आज़ाद साहब हों, आनंद शर्मा जी हों, चिदम्बरम साहब हों या कोई और व्यक्ति हो, ये हमारे परिवार के सदस्य हैं, ये ना डाइसेंटर हैं ना हमसे अलग हैं। हम सब ने इकट्ठे होकर एक मत से और आज़ाद साहब और इन सब लोग जो आपने जिनका नाम लिया उन सब के अनुरोध से उनकी बात पर यह निर्णय लिया गया है कि इलेक्शन स्केड्यूल को थोड़ा सा आगे कर दिया जाए। मेरे आदरणीय मित्र, मैं फिर आपसे अनुरोध करूंगा, जब आप कांग्रेस कार्य समिति की बैठक में नहीं थे तो सुनी सुनाई बात पर विश्वास मैं मैंने इसीलिए सर, मैं अगर आप मेरी बात का, आप नौजवान हैं, थोड़े उत्तेजित भी हैं और नौजवान को उत्तेजना स्वाभाविक है, और मैं अपने तजर्बे से नौजवान की उस उत्तेजना को आत्मसात करते हुए बड़ी विनम्रता से आपको अनुरोध करता हूं कि कि तरुणाई आवश्यक है, पर तरुणाई के साथ अफवाही आवश्यक नहीं, वो अनावश्यक है। इसलिए अफवाह पर विश्वास मत करिए। कांग्रेस के संगठन महासचिव श्री के सी वेणुगोपाल जी ने स्पष्ट तौर से आपको कहा, ना वहां कोई उत्तेजना थी, ना कोई वाद विवाद था। इलेक्शन का स्केड्यूल आ गया, केंद्रीय चुनाव समिति ने वो स्केड्यूल दे दिया, उस पर सब साथियों ने कहा क्योंकि हम चुनाव के बीच में होंगे इसलिए उसे थोड़ा आगे कर। मैम, I think एक से अधिक बार मैं इस बात का जवाब दे चुका और वेणुगोपाल जी दे चुके कि इलेक्शन अथॉरिटी ने जो स्केड्यूल दिया था उसके मुताबिक मई के आखिर तक कांग्रेस अध्यक्ष का चुनाव संपन्न हो जाना है।
परंतु क्योंकि हम उस समय विधानसभा के चुनाव के बिल्कुल बीच में होंगे, इसलिए सब मेंबर्स ने कांग्रेस अध्यक्षा जी से ये अनुरोध किया कि यूनैनिमसली कहा कि इसको थोड़ा सा आगे कर दिया जाए ताकि ये चुनाव की डेट संपन्न होने के बाद ही हमारा आंतरिक संगठन चुनाव चालू हो। धन्यवाद।